जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे। अ, दोस्तों, जैसा कि मैं एक सीरीज लेकर चल रहा हूँ जिसमें जो इम्पोर्टेंट बुक्स होते हैं, चाहे वो जीएस से रिलेटेड हो, जीके से रिलेटेड हो, current affairs से रिलेटेड हो, तो उन सभी इंपॉर्टेंट बुक्स को मैं कवर कर रहा हूं दोस्तों। जैसा कि बहुत ऐसे स्टूडेंट हैं दोस्तों जो सभी बुक्स को नहीं परचेज कर पाते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो उनके लिए मैं यह सीरीज लेकर आया हूँ और इन pdf books को मैं बहुत कम रेट पे आप लोगों को प्रोवाइड कर रहा हूँ। बहुत सारे स्टूडेंट ने मुझसे लिया है दोस्तों, तो मैं आपको बता दूं कि बहुत ही कम रेट पे, जैसे ये, जो current affairs आप देख सकते हो पूरे एक वर्ष का, जी दोस्तों पूरे एक वर्ष का यह current affairs है, आप देख सकते हो यहाँ पे। और आप लोगों को पता होगा दोस्तों कि यह जो current affairs book है, यानी स्पीडी का जो current affairs book है दोस्तों, वो कितना इंपॉर्टेंट होता है किसी भी एग्जाम्स के लिए और रेलवे के लिए, स्पेशली रेलवे और एसएससी के लिए दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है। और ये इधर से ही current affairs के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, आप लोगों ने मैच करके भी देखा होगा। तो ये बुक बहुत ही आसानी से आप लोगों को मिल जाएगा दोस्तों। pdf book मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगा। आप लोग व्हाट्सएप करें मेरे व्हाट्सएप नंबर पे, मैं आप लोगों को इस बुक को प्रोवाइड कर दूंगा। और मैंने Telegram चैनल पे बहुत सारे स्टडी मटेरियल सेंड किए हुए हैं दोस्तों, आप लोग उसे जरूर ज्वाइन कर लें। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दे रहा हूँ, आप लोग वहाँ से Telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लें, या फिर डायरेक्ट आप लोग Telegram में सर्च करें oceanicstudy। आप लोग को जो, अ, इस चैनल पे, इस चैनल का जो लोगो है दोस्तों, वही लोगो उसमें लगा हुआ है, अटैच है, तो आप लोग उसे ज्वाइन कर लें। बहुत सारे स्टडी रिलेटेड मटेरियल्स और इन्फॉर्मेशंस वहाँ पे दिए जाते हैं। तो आज हम लोग दोस्तों इस बुक में देखेंगे Joint Military Exercise। जी दोस्तों, संयुक्त सैन्य अभ्यास जो होती है, जहाँ से एक प्रश्न तो पूछा जाता है और मैक्सिमम दो प्रश्न पूछे जाते हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं दोस्तों संयुक्त सैन्य अभ्यास यानी Joint Military Exercise जो 2021-22 में। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। तो पहला अगर संयुक्त सैन्य अभ्यास की बात करें यानी Joint Military Exercise की बात करें, तो पहला जो है वो है दोस्तों समुद्री साझेदारी अभ्यास 2022, जो भारत और जापान के बीच हुआ है। अगर प्लेस की बात करें यानी स्थान की बात करें तो आप देख सकते हो अंडमान सागर में यह अभ्यास संपन्न कराया गया। और यह जो अभ्यास है दोस्तों वो एक नेवल एक्सरसाइज थी यानी नौसैनिक सैन्य अभ्यास थी। आप लोगों ने देखा होगा दोस्तों कि एसएससी हो या रेलवे हो या कोई भी एग्जाम्स हो जिसमें Joint Military Exercise से प्रश्न पूछे जाते हैं, उसमें या तो प्लेस पूछ लिया जाता है या, अ, जो militaryexercise है उसका नाम पूछ लिया जाता है या किन दो देशों के बीच संपन्न कराया गया है। तो इसमें से जो इंपॉर्टेंट अगर बात करें दोस्तों, तो इसमें जो नेम है संयुक्त सैन्य अभ्यास का यानी Joint Military Exercise का, वो नाम भी इंपॉर्टेंट है और किन दो देशों के बीच हो रहा है वो भी इंपॉर्टेंट है, कहाँ पे यानी प्लेस भी इंपॉर्टेंट है और कौन से सेनाओं के बीच में यानी नेवी है, एयरफोर्स है, अ, या पुलिस है या थल सेना है, क्या है दोस्तों, वो भी पूछा जाता है। तो इन सभी चीज़ों को आप लोग याद करें। मैं एक बार आप लोग को यह बता दूंगा, पढ़ा दूंगा। अगर एक बार में ठीक से याद ना हो पाए दोस्तों तो आप लोग वीडियो को दोबारा भी देख लें और इस pdf को जरूर ले लें दोस्तों। मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगा, whatsapp नंबर मैं दे दूंगा दोस्तों डिस्क्रिप्शन में, आप लोग वहां से ज्वाइन करके इस pdf को प्राप्त कर सकते हैं, इस बुक को प्राप्त कर सकते हैं।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट दोस्तों सी गार्जियन टू 2022, यह जो सैन्य अभ्यास है दोस्तों वो चीन और पाकिस्तान के बीच में संपन्न कराई गई है। बात करें प्लेस की तो आप देख सकते हैं शंघाई के पास सैन्य बंदरगाह है दोस्तों, वहां पे हुआ है। और अगर बंदरगाह में यह सैन्य अभ्यास हुआ है तो ऑब्वियस सी बात है यह एक नेवल एक्सरसाइज थी। नेक्स्ट दोस्तों एक्सरसाइज संप्रीति 10 यानी एक्सरसाइज संप्रीति 10, यह जो सैन्य अभ्यास है दोस्तों वो भारत और बांग्लादेश के बीच में संपन्न कराई गई। और प्लेस की बात करें तो जसोर सैन्य स्टेशन जो बांग्लादेश में स्थित है वहाँ पे ही, वहाँ पे हुई है दोस्तों। और अगर बात करें यह जो सैन्य अभ्यास है वो थल सैनिक सैन्य अभ्यास यानी थल सेना अभ्यास थी। आगे देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट है अड़तीसवां इंडो इंडोनेशिया कॉर्पोरेट, जैसो इंडो इंडोनेशिया कॉर्पोरेट एक्सरसाइज ये जो है दोस्तों वो भारत और इंडोनेशिया के बीच में संपन्न कराई गई। कहाँ पे? तो अंडमान सागर में। यह एक नौसैनिक सैन्य अभ्यास है। नेक्स्ट है बाल्टॉप्स, ये दोस्तों नेक्स्ट है बाल्टॉप्स, यह जो सैन्य अभ्यास है दोस्तों वो बहुपक्षीय सैन्य अभ्यास है जिसमें टोटल 16 देश शामिल हुए, यानी 16 देशों के बीच में यह सैन्य अभ्यास हुई है। और प्लेस की बात करें तो बाल्टिक सागर जो है दोस्तों वहां पे संपन्न कराई गई है और यह एक प्रकार की नौसैनिक सैन्य अभ्यास थी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट दोस्तों एक्स खान कुवैत 2022, ये दोस्तों 2022 में संपन्न कराई गई यह सैन्य अभ्यास। आगे अगर बात करें दोस्तों तो यह एक बहुपक्षीय यानी 16 देशों के बीच में यह सैन्य अभ्यास संपन्न कराई गई। और प्लेस की बात करें तो मंगोलिया में संपन्न हुई दोस्तों और यह एक थल सैनिक सैन्य अभ्यास थी। नेक्स्ट है दोस्तों बोंगो सागर 3 2022, जो सो बोंगो सागर 3 2022 जो सैन्य अभ्यास है यह भारत और बांग्लादेश के बीच में संपन्न कराई गई है। और अगर प्लेस की बात करें तो पोर्ट मोंगला बांग्लादेश, जो सो पोर्ट मोंगला बांग्लादेश में यह जो सैन्य अभ्यास है वो संपन्न हुई है और यह एक प्रकार के नौसैनिक सैन्य अभ्यास थी। नेक्स्ट देखते हैं कॉर्पेट 4 2022, यह जो सैन्य अभ्यास है दोस्तों वो भारत और बांग्लादेश के बीच में संपन्न कराई गई है। और अगर प्लेस की बात करें तो बंगाल की उत्तरी खाड़ी जो है दोस्तों वहां पे संपन्न हुई है। और अगर बात करें तो यह जो सैन्य अभ्यास है वो एक नेवल एक्सरसाइज थी जो भारत और बांग्लादेश के बीच में संपन्न कराई गई है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है दोस्तों नेट पोलरेक्स, जैसो नेट पोलरेक्स हम लोग कह सकते हैं नेट पोलरेक्स 8 2022, यह जो सैन्य अभ्यास है दोस्तों वो भारतीय तटरक्षक बल यानी खुद के देश में ही जो भारतीय तटरक्षक बल है दोस्तों उनका एक्सरसाइज था। ये किन्हीं देशों के बीच नहीं था दोस्तों, ये अपने देश के जो तटरक्षक बल है उनका ही सैन्य अभ्यास था। और यह जो प्लेस है दोस्तों मोरमुगांव बंदरगाह गोवा में संपन्न कराया गया। और जैसे यहाँ पे ये डिटेल में दे दिया कि यह एक तटरक्षक बल का सैन्य अभ्यास है दोस्तों, इसीलिए यहाँ पे कुछ नहीं है, खाली है, तो यहाँ लोग तटरक्षक बल डाल सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और चीज़ों को हम लोग देखते हैं दोस्तों।
आगे देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट है पहला आई ओ एन एस समुद्री अभ्यास। यह भारतीय नौसैनिक का खुद का सैन्य अभ्यास है दोस्तों, और गोवा और अरब सागर के क्षेत्रों में यह सैन्य अभ्यास संपन्न कराया गया और यह एक प्रकार का नौसैनिक सैन्य अभ्यास था जो खुद भारतीय नौसेना द्वारा संपन्न कराया गया। नेक्स्ट है नौवां खंजर अभ्यास 2022, जी दोस्तों यानी नाइन्थ खंजर अभ्यास 2022 यह भारत और किर्गिस्तान, जिसको भारत और किर्गिस्तान के बीच में संपन्न कराई गई। कहाँ पे? तो बकलोह हिमाचल प्रदेश, जिसको बकलोह प्लेस है हिमाचल प्रदेश में, उधर ही कराया गया और यह एक प्रकार का थल सैनिक सैन्य अभ्यास है। नेक्स्ट है दोस्तों बालिकतन 2022 दोस्तों, और यह जो सैन्य अभ्यास है वो अमेरिका और फिलीपींस के बीच में संपन्न हुई है और ताइवान के पास फिलीपींस क्षेत्र लूजोन में यह सैन्य अभ्यास हुआ है और यह एक प्रकार का थल सैनिक सैन्य अभ्यास थी दोस्तों। नेक्स्ट है एक्स डस्लिक थ्री 2022, यह जो सैन्य अभ्यास है दोस्तों वो भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में संपन्न कराई गई। यांगरिक उज्बेकिस्तान, जिसको यह जो प्लेस है यांग यांगी यारिक, यांगी यारिक उज्बेकिस्तान में है दोस्तों यह प्लेस। अगर मेरी प्रोनाउंसिएशन सही नहीं हो रही तो दोस्तों आप लोग एक बार इसे अच्छे से देख लें, पढ़ लें। मुझे लगा कि यांगी यारिक ही होगा, उज्बेकिस्तान में दोस्तों, और यह एक प्रकार का थल सैनिक सैन्य अभ्यास है। नेक्स्ट है दोस्तों लेमिटियाई नाइन, जिसको यह जो सैन्य अभ्यास है वो लेमिटियाई सैन्य अभ्यास 2022 है, जो भारत और सेशेल्स के बीच में हुई है। सेशेल्स रक्षा अकादमी सेशेल्स में यह सैन्य अभ्यास हुआ है दोस्तों। अगर बात करें तो यह एक प्रकार का थल सैनिक सैन्य अभ्यास थी। नेक्स्ट है दोस्तों स्लाइनेक्स नाइन 2022, और यह जो सैन्य अभ्यास है दोस्तों वो भारत और श्रीलंका के बीच में संपन्न कराई गई है। और प्लेस की बात करें तो विशाखापट्टनम में हुई है दोस्तों, और यह एक प्रकार का नौसैनिक सैन्य अभ्यास है। दोस्तों अगर हम लोग इसे तोड़ते हैं, बहुत बार ऐसा होता है दोस्तों कि हम लोग को जो नेम होता है वो याद नहीं रहता है, लेकिन अगर हम लोग इसे तोड़ते हैं तो देखिए इसमें आपको जो आंसर है किन देशों के बीच में हुआ है वो आ जाएगा। देखिए एस एल जो है, एस एल से हम लोग श्रीलंका इमेज कर सकते हैं, उसके बाद I N से इंडिया और ई एक्स से जो है दोस्तों वो एक्सरसाइज, जिससे यानी श्रीलंका इंडिया एक्सरसाइज नाइन है यह 2022 की, कहाँ पे भी विशाखापत्तनम है, और यह एक प्रकार की नौसैनिक सैन्य अभ्यास। तो इस तरह आप लोग तोड़ के भी देखेंगे दोस्तों तो आप लोग को आंसर मिल जाएगा। चलिए थोड़ा और इसे मैं ऊपर करता हूँ। नेक्स्ट दोस्तों धर्म गार्जियन 2022 जो भारत और जापान के बीच में हुआ, फिर बार मैं बता दूँ धर्म गार्जियन 2022 जो भारत और जापान के बीच में हुआ है दोस्तों। अगर बात करें तो इसका जो प्लेस है वो बेलागवी बेलगाम कर्नाटक में है दोस्तों, और ये एक प्रकार का थल सैनिक सैन्य अभ्यास है। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों यहाँ से मैं एक क्वेश्चन आप लोगों को बता दूँ कि अभी हाल ही में दोस्तों जापान के पूर्व प्रधानमंत्री, जिसको अभी हाल ही में जापान के पूर्व प्रधानमंत्री की गोली मारकर हत्या कर दी गई, तो आप लोगों को उनका नेम बताना है। कमेंट में आप लोग जरूर कमेंट करें दोस्तों, अगर आप लोगों को पता हो तो जरूर कमेंट करें। आप लोग इसमें गूगल का भी सहारा ले सकते हो <laughs> लेकिन आप लोगों को कमेंट करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों मिलन 2022, यह एक प्रकार का बहुपक्षीय सैन्य अभ्यास है दोस्तों, जो विशाखापट्टनम के भाग्य के शहर में जो है वो संपन्न कराई गई है और ये एक प्रकार का नौसैनिक सैन्य अभ्यास है। नेक्स्ट है दोस्तों कोबरा योद्धा 2022, और यह जो सैन्य अभ्यास है दोस्तों वो बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास है और यह जो सैन्य अभ्यास है वो यूके के वाडिंगटन में संपन्न कराई गई है और यह सैन्य अभ्यास जो है वो वायुसैनिक सैन्य अभ्यास है। तो अगर ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन में भी बहुराष्ट्रीय ही होगा दोस्तों, उसमें सभी देशों का नाम नहीं होगा। जैसा कि अगर आप लोग सोच रहे हो कि हो सकता है उसमें देशों का नाम दे दे या जो नंबरिंग है वो दे दे, तो ऐसा कुछ नहीं होगा, बहुराष्ट्रीय देगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। पूर्वी ब्रिज सिक्स अभ्यास, यह जो अभ्यास है दोस्तों, यह जो सैनिक अभ्यास है वो भारत और ओमान के बीच में संपन्न हुआ है। और प्लेस की बात करें तो वायुसेना स्टेशन जोधपुर राजस्थान में संपन्न कराई गई है और यह एक प्रकार की सैनिक नौसैनिक सैन्य अभ्यास है दोस्तों, यानी एयरफोर्स का सैन्य अभ्यास है। नेक्स्ट है कोप साउथ 2022, यह यूएस और बांग्लादेश, जिसमें यानी अमेरिका और बांग्लादेश के बीच में संपन्न कराया गया है। कहाँ पे? तो बांग्लादेश में। और अगर बात करें तो यह एक प्रकार का वायुसेना सैन्य अभ्यास है। नेक्स्ट देखते हैं पश्चिमी लहर एक्सपीएल 2022। दोस्तों मैं थोड़ा स्पीड कर रहा हूँ क्योंकि अगर मैं धीरे धीरे करूँ तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा दोस्तों। अभी करीब 11 मिनट का यह वीडियो हो चुका है, तो मैं थोड़ा स्पीड कर रहा हूँ। और अगर आप लोगों को समझ में ना आए तो एक बार आप लोग इस pdf को भी ले लें और मैं वीडियो जब से जैसे बताता हूँ उसके बाद आप लोग इसे एक बार रीडिंग कर लें या दो बार वीडियो भी देख सकते हैं, तो आप लोगों को जो है अच्छे से यह पूरा जो डिटेल है वो याद हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट दोस्तों पश्चिमी लहर एक्सपीएल 2022, यह जो सैन्य अभ्यास है दोस्तों वो तीनों सेना एवं तटरक्षक बल, तीनों सेना और तटरक्षक बल के बीच में संपन्न कराई गई है। पश्चिमी तट अरब सागर में, यानी भारतीय नौसेना, भारतीय थल सेना और भारतीय वायुसेना और तटरक्षक बल, इन चारों के बीच में जो है वो यह सैन्य अभ्यास हुआ है दोस्तों। तीनों सेनाओं का मतलब यही होता है क्योंकि यहाँ पे अदर कंट्री के साथ नहीं बल्कि भारत के ही जो तीनों सेनाओं हैं और तटरक्षक बल जो है उन्हीं के बीच में यह सैन्य अभ्यास हुआ है दोस्तों। कहाँ पे हुआ है? तो पश्चिमी तट अरब सागर में, और यह एक नौसैनिक सैन्य अभ्यास है, जिसको नौसैनिक सैन्य अभ्यास है जिसमें तीनों सेनाओं और तटरक्षक बल भी भाग लिए थे।
चलिए आगे बढ़ते हैं। चीरू 2022, चीरू 2022 अभ्यास, यह जो है दोस्तों वो रूस, चीन और ईरान इन तीन देशों के बीच में संपन्न कराई गई है। कहाँ पे? तो ओमान की खाड़ी में, और खाड़ी में हुई है यानी नौसैनिक सैन्य अभ्यास है। नेक्स्ट है दोस्तों पैसेक्स 2022, जी दोस्तों पैसेक्स 2022, और यह जो सैन्य अभ्यास है वो भारत और रूस के बीच में संपन्न कराई गई है दोस्तों। और कहाँ पे हुई है? तो भारत सागर में कोचिन बंदरगाह पर यह सैन्य अभ्यास हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पे कोचिन बंदरगाह पर, और यह एक प्रकार का नौसैनिक सैन्य अभ्यास है। नेक्स्ट देखते हैं सी ड्रैगन 2022, सी ड्रैगन 2022 यह जो सैन्य अभ्यास है दोस्तों वो भारत और कनाडा और दक्षिण कोरिया तीन देशों के बीच में हुआ। भारत, कनाडा और दक्षिण कोरिया इन तीन देशों के बीच में संपन्न कराई गई है। और कहाँ पे? तो पश्चिमी प्रांत में गुआम में, गुआम प्लेस है दोस्तों, पश्चिमी प्रांत उधर हुआ है। आप लोग मैप में एक बार गुआम जरूर सर्च करके देख लें, इससे आपकी मैपिंग भी अच्छी हो जाएगी। तो आप लोग इस प्लेस को जरूर एक बार सर्च कर लें, आप लोग भी देख के जरूर बता दें कि यह गुआम जो है किस क्षेत्र में, किस कॉन्टिनेंट में पड़ता है। यह एक प्रकार का नौसैनिक सैन्य अभ्यास था। नेक्स्ट दोस्तों इक्वेरिन ग्यारहवां 2021 जो सो एक्वेरिन सैन्य अभ्यास ग्यारहवां संस्करण था और यह भारत और मालदीव के बीच में हुआ था दोस्तों। और कहाँ पे हुआ था? तो मालदीव के कद्दू द्वीप में। यह एक प्रकार का थल सैनिक सैन्य अभ्यास है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट दोस्तों करात अभ्यास 2021, यह अमेरिका और बांग्लादेश के बीच में संपन्न कराई गई है। कहाँ पे? तो बंगाल की खाड़ी में। यह एक प्रकार का नौसैनिक सैन्य अभ्यास है। नेक्स्ट दोस्तों दोस्ती पंद्रहवां 2021 जो सैन्य पंद्रहवीं संस्करण है दोस्ती एक्सरसाइज की, यह मालदीव, भारत और श्रीलंका इन तीन देशों के बीच में संपन्न कराई गई। कहाँ पे? तो मालदीव में, और यह एक प्रकार का नौसैनिक सैन्य अभ्यास है। नेक्स्ट दोस्तों सिटमैक्स 2021, यह जो militaryexercise है दोस्तों वो भारत, सिंगापुर और थाईलैंड, दोस्तों भारत, सिंगापुर और थाईलैंड आप यहाँ से निकाल सकते हैं। देखिए ये एस से हम लोग सिंगापुर, आई से इंडिया और टी से जो है वो थाईलैंड हम लोग यहाँ पे कोड कर सकते हैं, और ई एक्स से एक्सरसाइज। आगे बढ़ते हैं। ये थोड़ा मैं ट्रिक लगा रहा हूँ, हो सकता है आप लोगों को थोड़ा ऑकवर्ड लगे दोस्तों, तो उसके लिए मैं आप लोगों से क्षमा चाहता हूँ। तो आप लोग भी सिर्फ ट्रिक करके जो है वो चीज़ों को याद कर सकते हैं, क्योंकि इतना सारा होता है सही से याद हो नहीं पाता है, कहीं ना कहीं कन्फ्यूज़न होती है दोस्तों। तो आप लोग कोई ना कोई एक ट्रिक भी लगा सकते हैं जिससे आप लोग को सहूलियत हो। हालाँकि मैं कोशिश करूँगा कि एक ट्रिक का भी वीडियो लेकर आऊँ जिससे आप लोगों को आसानी हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यह जो सैन्य अभ्यास है दोस्तों वो अंडमान सागर में हुई है और यह एक प्रकार का नौसैनिक सैन्य अभ्यास है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
और बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत कम ही है दोस्तों। और यह पूरा चैप्टर ही खत्म हो जाएगा, तो इसीलिए आप लोग एक बार क्लैप कर सकते हो कि चलो चैप्टर समाप्त हो गया, या जितने भी ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइजेज हैं। और आप लोग याद कर लो, यहाँ से एक क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिनका भी एग्जाम है दोस्तों अभी हाल फिलहाल में महीने डेढ़ महीने में दोस्तों, उनको एक ना एक प्रश्न यहाँ से पूछे ही जाएंगे। तो आप लोग इसे इग्नोर बिल्कुल भी ना करें। जी दोस्तों, आप लोगों को लग रहा होगा, हो सकता है बहुत को कि क्या मजाक हो रहा है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जब एग्जाम हॉल में आप बैठोगे और यहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे और आपको जब नहीं आ रहा होगा तब आप लोगों को लगेगा कि नहीं मैं उस दिन वो क्लास क्यों मिस कर दिया। तो आप लोग ऐसा नहीं करना है। और हाँ, इसी के अपोजिट उनको बहुत ही अच्छा फील होगा जो बैठेंगे और उनको जब ये क्वेश्चंस आएंगे और वो जब उसे टिक मार देंगे दोस्तों, करेक्ट टिक मारेंगे, तब वो खुश होंगे कि चलो मैंने उस दिन वो क्लास देखा था, वो पूरा वीडियो देखा था, तो आज मैं टिक कर पाया और मेरे एक नंबर तो श्योर हो गए। तो वो खुशी मनाएंगे और जो वीडियो नहीं देखेंगे उनको कहीं ना कहीं गम होगा। तो आपको गम नहीं करना है दोस्तों और अच्छे से वीडियो पूरा देखना है। चलिए तो नेक्स्ट है दोस्तों शक्ति सिक्स 2021। यह जो सैन्य अभ्यास है दोस्तों वो भारत और फ्रांस के बीच में संपन्न हुई है। कहाँ पे हुई? तो फ्रांस में प्लेस है दोस्तों फ्रीजस, वहाँ पे हुई है और यह एक प्रकार का थल सैनिक सैन्य अभ्यास है। नेक्स्ट है दोस्तों कोंकण शक्ति 2021। कोंकण शक्ति 2021 यह भारत और ब्रिटेन के बीच में संपन्न हुई है दोस्तों। और प्लेस की बात करें तो अरब सागर में यह सैन्य अभ्यास हुआ है और एक प्रकार का नौसैनिक सैन्य अभ्यास है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं युद्ध अभ्यास 2021 यह भारत और अमेरिका बीच में बीच में संपन्न हुआ है दोस्तों। कहाँ पे? तो अलास्का में, और ये एक प्रकार का थल सैनिक सैन्य अभ्यास है। नेक्स्ट है अजय वॉरियर 2021 यह भारत और यूके यानी यूनाइटेड किंगडम के बीच में हुआ है दोस्तों। और ये कहाँ पे हुआ है? तो चौबटिया उत्तराखंड, जिसको उत्तराखंड में प्लेस है चौबटिया, वहाँ पे संपन्न हुआ है अजय वॉरियर 2021। यह एक प्रकार का थल सैनिक सैन्य अभ्यास है। चलिए आगे थोड़ा बढ़ते हैं, इसे थोड़ा मैं ऊपर करता हूँ दोस्तों ताकि आप लोगों को अच्छे से दिख सके। नेक्स्ट है दोस्तों मालाबार अभ्यास 2021। यह भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया चार देशों का संयुक्त सैन्य अभ्यास है दोस्तों। और कहाँ पे हुआ है? तो बंगाल की खाड़ी एवं फिलीपीन सागर, जिसको बंगाल की खाड़ी और फिलीपीन सागर में हुआ है। यह एक प्रकार का नौसैनिक सैन्य अभ्यास है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं जीमैक्स पांचवा 2021 यानी पांचवा संस्करण है जीमैक्स का। कहाँ पे, किन दो देशों के बीच में हुआ? तो भारत और जापान के बीच में। देखिए यहाँ पे हम लोग निकाल सकते हैं जे से जापान और आई से इंडिया, एम से मिलिट्री और ई एक्स से एक्सरसाइज। ये दोस्तों यहाँ पे देखिए साफ लिखा हुआ है जापान इंडिया militaryexercise. आप लोग इसे डिकोड कर सकते हो इस प्रकार से जैसे मैंने अभी किया है। पांचवा संस्करण 2021 में हुआ। कहाँ पे हुआ? तो अरब सागर में, और यह एक प्रकार का नौसैनिक सैन्य अभ्यास है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है मित्र शक्ति आठवां संस्करण 2021 में हुआ है दोस्तों। तो ये जो है दोस्तों वो भारत और श्रीलंका के बीच में हुआ है।
कहाँ पे हुआ है? तो अम्पारा श्रीलंका, जिसको श्रीलंका में यह सैन्य अभ्यास हुआ है। एक बार यह सैन्य अभ्यास श्रीलंका में होता है, एक बार भारत में, या भारत में और श्रीलंका में, ऐसा करके यह जो militaryexercise है वो संपन्न कराई जाती है। एक बार अगर थल सैनिक सैन्य अभ्यास है दोस्तों। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है समुद्र शक्ति 3 2021 और यह भारत और इंडोनेशिया के बीच में हुआ है दोस्तों। सुंडा जल डमरू मध्य जो प्लेस है दोस्तों वहां पे हुआ है। और अगर बात करें तो यह एक प्रकार का नौसैनिक सैन्य अभ्यास है। नेक्स्ट है ओशिनडेक्स। ओशिनडेक्स हम लोग बोल सकते हैं। ओशिनडेक्स 4 2021 में हुआ है भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। देखिए यहाँ भी डिकोड कर सकते हैं बहुत ईजिली। ए यू एस यानी ऑस्ट्रेलिया और आई एन डी यानी India, E X means exercise 4। AUSINDEX 4 2021 Bharat Australia के बीच में, कहाँ पे? तो ऑस्ट्रेलिया में, और ये एक प्रकार का नौसैनिक सैन्य अभ्यास है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों सिम्बेक्स 28वां संस्करण दोस्तों भारत और सिंगापुर के बीच में दक्षिण चीन सागर में, और यह एक प्रकार का नौसैनिक सैन्य अभ्यास है। यहाँ भी देखिए बहुत ही आसानी से डिकोड हो जाएगा। देखिए सिंगापुर है तो हम लोग यहाँ पे एस से सिंगापुर, आई से इंडिया, एम से मिलिट्री, यहाँ से बी से बायलैटरल, ई से एक्सरसाइज, ऐसा हम लोग कर सकते हैं दोस्तों। यानी Sri Lanka India military bilateral exercise. हाँ थोड़ा टिपिकल हो रहा है बट चलिए सही, आप लोग देख लें जैसे आप लोग कर सकते हो डिकोड करके अच्छे से याद कर लेना है, या दो तीन बार आप लोग वीडियो भी देख लोगे तो कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। जापद, जापद 2021 यह बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास है दोस्तों, रूस के गिजनी में संपन्न कराई गई और यह एक प्रकार का वायु सैनिक सैन्य अभ्यास है। तो ये सारा का सारा मैंने चैप्टर क्लोज कर दिया दोस्तों, पूरा ही चैप्टर आप लोगों को बता दिया है और एक ही वीडियो में पूरा कर दिया है। नवगठित जांच समितियां हो सकता है हम लोग ये करेंगे, या जो डिटेल होगा वो मैं Telegram पे सेंड कर दूंगा, तो आप लोग उसे एक बार देख लें। और आप लोग के पास अगर इसका बुक हो, यानी, अ, अगर आपके पास Speedy Current Affairs हो दोस्तों पिछले एक वर्षों का, तो उसे मैं टॉपिक दे दूंगा Telegram पे, आप लोग Telegram जरूर ज्वाइन कर लें। Telegram में मैं टॉपिक दे दूंगा, उस टॉपिक को एक बार पढ़ के आए और यहाँ पे हो सकता है हम लोग उससे रिलेटेड क्वेश्चन आंसर भी करें, तो वो भी बहुत अच्छा होगा। आप लोग इस pdf को जरूर एक बार देख लें दोस्तों, अगर नहीं है तो pdf को, इस pdf को ले लें। आपको मार्केट में करीब 60 से 90 रुपये के बीच पड़ेगी, मैं आप लोगों को मात्र और मात्र 15 रुपये में प्रोवाइड कर दूंगा। तो आप लोग इस बुक को भी परचेज कर सकते हैं मेरे से, मैं डिस्क्रिप्शन में whatsapp लिंक दे दूंगा और Telegram लिंक भी। ओके दोस्तों, अभी के लिए बस इतना ही। आगे के लिए हमारे साथ जुड़ें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें। Thank you दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।